Hello everyone, welcome to DNA classes and today's video is about the molarity and molality. आज का वीडियो इन्हीं दो टॉपिक के बारे में है। देखिए class 11th and 12th दोनों में ये टॉपिक है और इसीलिए ये वी-, ये वीडियो आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं Molarity और molality को एक्सप्लेन करने के साथ-साथ इनमें क्या डिफरेंस है ये भी बताने जा रही हूँ। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी बच्चों को ये जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो सके कि Molarity और molality में क्या डिफरेंस है। चलिए बिना देर किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Molarity के बारे में। What is molarity? देखिए Molarity को डिनोट किया जाता है कैपिटल एम से, है ना। अब क्या है Molarity, यदि डेफिनेशन का बात करूं तो कि it is the number of moles of solute in 1 litre solution. 1 litre solution में सॉल्यूट के जितने भी मोल्स प्रेजेंट होंगे उनको हम उस सॉल्यूशन की Molarity कहेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल 1 लीटर सॉल्यूशन में आपने यदि सॉल्यूट के 2 मोल्स डिसॉल्व किए हुए तो उस सॉल्यूशन की Molarity हो जाएगी 2, है ना। यदि आप 3 मोल्स डिसॉल्व किए हुए हैं, 3 मोल्स प्रेजेंट हैं 1 लीटर सॉल्यूशन में, तो हम बोलेंगे कि उस सॉल्यूशन की जो Molarity है दैट इज 3। आई थिंक ये डेफिनेशन क्लियर हो गया होगा अब आप लोगों को। Molality का बात करूं, सिमिलर वे में हम Molarity का बात करें, Molarity को डिनोट किया जाता है स्मॉल एम से। Now what is molality? बहुत स्मॉल सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा Molarity में कि it is the number of moles of solute in 1 KG solvent. देखिए क्या डिफरेंस यहाँ आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपने यूज़ किया था 1 लीटर सॉल्यूशन और यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं 1 किलोग्राम सॉल्वेंट। तो 1 किलोग्राम सॉल्वेंट में सॉल्यूट के जितने मोल्स प्रेजेंट होंगे वही उस सॉल्यूशन की Molarity कहलाएगी। तो आपने 1 केजी वाटर लिया है ना, 1 किलो आपने पानी लिया और उसमें मान लीजिए आपने सॉल्यूट के 5 मोल्स डिसॉल्व किए हुए हैं, तो उस सॉल्यूशन की Molarity, सॉरी, Molarity हो जाएगी 5। ठीक है, डेफिनेशन क्लियर है, डिफरेंस यहाँ समझ में आया। यहाँ हम 1 लीटर सॉल्यूशन में नंबर ऑफ मोल्स बात कर रहे हैं और यहाँ हम 1 केजी सॉल्वेंट में नंबर ऑफ मोल्स की बात कर रहे हैं। ठीक है, अब थोड़ा सा मैं क्लियर कर देती हूँ आपको ये कंसेप्ट। देखिए Molarity फॉर एग्जांपल यदि हमको कोई सॉल्यूशन बनाना है, मेरे पास ये कंटेनर है, ये मैंने कंटेनर लिया और इस कंटेनर में मैंने डाला है फॉर एग्जांपल सॉल्यूट के तौर पर मैं, मैं ले रही हूँ NaOH। NaOH लिया है हमने, NaOH का 1 मोल मतलब मुझे लेना है 40 ग्राम, तो मैंने 40 ग्राम NaOH इसमें डाल दिया। सबसे पहले वे करके कि 40 ग्राम मैंने NaOH ले लिया और अब यहाँ पर जो मार्किंग है, मान लीजिए ये वो मार्क है that that denotes to 1 litre. तो 40 ग्राम NaOH लेने के बाद आपने क्या करना है, इसमें इतना पानी डालना है कि आपका सॉल्यूशन का जो वॉल्यूम है वो 1 लीटर हो जाए। ध्यान रखिएगा, 1 लीटर पानी लेने के बाद उसमें 40 ग्राम NaOH dissolve नहीं करना है। आपने 40 ग्राम NaOH या जो भी आप सॉल्यूट ले रहे हैं उसके मोल्स पहले लेना है और उसके अंदर फिर उसको उसमें ऐड करना है, इतना पानी ऐड करना है कि आपके सॉल्यूशन का वॉल्यूम 1 लीटर हो जाए। तो ये सॉल्यूशन कहलाएगा 1 मोलर सॉल्यूशन। ठीक है, तो 1 मोलर सॉल्यूशन, 2 मोलर सॉल्यूशन आपको कैसे बनाना है क्लियर है। आपने पहले सॉल्यूट वे करके कंटेनर में ले लेना है और फिर उसका वॉल्यूम आपको 1 लीटर तक लेकर आना है बाय एडिशन ऑफ वाटर। ठीक है, अब अपन बात करते हैं मोलल सॉल्यूशन यदि आपको बनाना है, आपसे बोला गया कि 1 मोलल सॉल्यूशन बनाइए, तो अगेन हमारे पास ये कंटेनर लिया हमने, इसमें आप क्या करेंगे, इसमें मान लीजिए ये मार्किंग है 1 केजी वाटर के लिए। हाँ, एक चीज़ और मैं यहाँ आपको क्लियर करना चाहूँगी, 1 KG water is equals to 1 litre water, क्योंकि वाटर की डेंसिटी 1 होती है, तो 1 केजी वाटर मतलब 1 लीटर वाटर आपने लेना है और पहले ही ले लेना है, है ना। पहले क्या किया आपने, ये ले लिया आपने वाटर, आपने लिया 1 केजी या 1 लीटर वाटर आपने ले लेना है। और अब इसमें यदि NaOH का आप सॉल्यूशन बना रहे हैं तो आपने अब इसमें 40 ग्राम, 40 ग्राम NaOH डाल देना है। ठीक है, जब आप 40 ग्राम NaOH डाल देंगे, 1 केजी वाटर पहले से लिया है, 1 लीटर वाटर पहले से लिया, उसमें अब आपने बाद में 40 ग्राम NaOH डाला, अच्छे से डिसॉल्व कर दिया, तो अब जो रिजल्टिंग सॉल्यूशन बनेगा वो 1 मोलल सॉल्यूशन बनेगा। आई चीज़ समझ में? आगे ये जो, अ, कंसेप्ट है, ये जो कॉन्सेप्ट है, ये आपको बहुत सारी चीज़ों को समझने में हेल्प करेगा। ये इसीलिए आपको मैंने इतनी प्रिपरेशन समझाई है, क्योंकि आगे एक आपसे मैं क्वेश्चन करूँगी, उस क्वेश्चन का आंसर आप इसी बेसिस पर दे पाएंगे। तो 1 मोलर सॉल्यूशन कैसे बनाया हमने, पहले हमने सॉल्यूट का 1 मोल लिया और फिर हमने वॉल्यूम को 1 लीटर तक बाय एडिशन ऑफ वाटर इसको हम लेकर गए। यहाँ हमने क्या किया, 1 केजी वाटर मतलब 1 लीटर वाटर ऑलरेडी हमने ले रखा था और उसमें हमने 40 ग्राम NaOH मतलब 1 मोल NaOH हमने डिसॉल्व किया, तो ये बन गया 1 मोलल सॉल्यूशन और ये बन गया हमारा 1 मोलर सॉल्यूशन।
क्लियर है? चलो आगे देखते हैं। यदि ये क्लियर है तो बाकी तो सब चीज़ें स्ट्रेट हैं। यूनिट का बात करें यदि तो molarity की यूनिट क्या होगी? Molarity की यूनिट बनेगी मोल्स पर लीटर, है ना, नंबर ऑफ मोल्स पर लीटर ये बनेगा। तो जब भी आप यूनिट बात करें molarity की, ये बनेगी मोल्स पर लीटर। वहीं molality का यूनिट का बात करें तो molality की यूनिट बनेगी मोल्स पर केजी। वन केजी वाटर में कितने मोल्स प्रेजेंट हैं। चलिए अब फॉर्मूला का बात कर लेते हैं। तो molarity capital M equals to N B जो मैंने लिखा है that is for number of moles of solute. Solute को हम बी से डिनोट करते हैं, तो number of moles of solute divided by volume, it should be in litre. ठीक है, अब नंबर ऑफ मोल्स आपको नहीं दिए होंगे तो नंबर ऑफ मोल्स निकालने का जो फॉर्मूला है वो आपको मालूम है, given mass W B divided by molar mass M B, है ना, इसके थ्रू आप एन बी निकाल लेंगे and divided by volume, but it should be in litre. M L में होगा तो थाउजेंड से डिवाइड कर दीजिएगा आप उसको। अब वहीं molality का यदि हम फॉर्मूला बात करें तो स्मॉल एम होता है N B upon W, W is the mass of solvent, it should be in K G, है ना। यहाँ ये चीज़ क्या ध्यान रखनी है, जैसे यहाँ आपने लीटर लिखा हुआ है वैसे ही हमारे इस सॉल्वेंट का भी जो मास है it should be in K G, क्योंकि आप यूनिट क्या लिख रहे हैं ऊपर, पर केजी। तो N B means number of moles of solute, W means given mass या mass of solvent, but it should be in KG. ठीक है, तो I think ये फॉर्मूला डिफरेंस और preparation of one molar and one molal solution clear होगा आपको। अब इसी फॉर्मूले को मैंने आगे और एक्सपांड किया हुआ है कि कैपिटल एम इक्वल्स टू, यदि आपको मोलर मास नहीं दिया, सॉरी नंबर ऑफ मोल्स नहीं दिए हैं तो आप ये फॉर्मूला लगाइए W B upon M B. Volume यदि एम एल में दिया है तो यही फॉर्मूले में ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये हमारा फॉर्मूला बन गया for molarity, that is W B given mass of solute divided by molar mass of solute, volume if it is in M L multiply with thousand on opposite side. Similarly, small m equals to क्या होगा, W B upon M B, given mass of solute divided by molar mass of solute, W A given mass of solvent if it is in grams multiply with thousand, तो ये अपने आप चेंज हो जाएगा केजी में, है ना। ठीक है, अब जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे करने वाली वाली हूँ that is about the temperature, है ना। Temperature का इफेक्ट किस पर होता है और किस पर नहीं होता है।
तो temperature एक फैक्टर है जो कि आपके molarity को अफेक्ट करता है, मतलब it is temperature affected dependent, affect sorry affected by temperature और it is temperature dependent. Molarity पर, सॉल्यूशन की molarity पर temperature का असर पड़ता है, it is affected by the temperature. ठीक है, मतलब एक, एक मोलर सॉल्यूशन यदि आप एक कंटेनर में बनाकर रख देते हैं, क्लोज करके, लिड क्लोज करके रख दे रहे हैं आप इसको, और ये आपने बनाया था 10 डिग्री सेल्सियस पर, और अब temperature मान लीजिए आफ्टर सम टाइम इस कंटेनर का, सेम कंटेनर का जो temperature है वो हमने चेंज कर दिया और वो हमने कर दिया 40 डिग्री सेल्सियस, तो इसकी molarity और इसकी molarity में डिफरेंस आ जाएगा। सॉल्यूशन सेम है, आपने लिड लगा के रखा हुआ है, सब कुछ सेम है, है ना, लेकिन क्या है, temperature चेंज के कारण जो molarity होगी वो चेंज हो जाएगी पहले के कंपैरिजन में। क्यों molarity चेंज होगी? मोलर सॉल्यूशन की temperature चेंज करने पर molarity क्यों चेंज हो जाती है? तो इसके लिए जो रीज़न है, जो एक्सप्लेनेशन है, that is volume. जब भी हम molarity का कैलकुलेशन करते हैं, molarity कैलकुलेशन में वॉल्यूम कंसिडर किया जाता है, सॉल्यूशन का वॉल्यूम कंसिडर किया जाता है, और temperature चेंज होता है तो वॉल्यूम भी चेंज होता है, है ना। इन्वर्सली temperature बढ़ाओगे तो वॉल्यूम भी चेंज होगा और आपका जो molarity है वो इन्वर्सली चेंज होगा, है ना। तो molarity और temperature में बात करें तो इन्वर्स रिलेशनशिप है इनमें। आप temperature बढ़ाओगे सॉल्यूशन की molarity कम हो जाएगी, क्योंकि देखिए यहाँ फॉर्मूले से ही समझ में आ रहा है एम और वॉल्यूम में कैसा रिलेशन है, इन्वर्स रिलेशन है। temperature बढ़ेगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा तो molarity की वैल्यू कम हो जाएगी। तो क्योंकि temperature के कारण सॉल्यूशन के वॉल्यूम में चेंज आता है, आप temperature बढ़ाओगे तो क्या होगा, ये वॉल्यूम बढ़ जाएगा, इसका जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा पहले के कंपैरिजन में। वी वन कम होगा, वी टू ज़्यादा होगा, क्योंकि temperature बढ़ाया तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई हमारे मॉलिक्यूल्स की, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो मूवमेंट बढ़ेंगे तो वॉल्यूम इंक्रीज होगा, और वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो molarity भी चेंज होगी। और कैसी चेंज होगी, इन्वर्सली चेंज होगी। वॉल्यूम बढ़ेगा तो molarity कम हो जाएगी। बताओ ये कंसेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं molarity का और temperature डिपेंडेंस का? ठीक है, अब यहाँ हम बात करते हैं हमारे molality के केस में। temperature डिपेंडेंस का बात करें तो ये temperature इंडिपेंडेंट होता है, किसी सॉल्यूशन की जो molarity होती है उस पर temperature का कोई असर नहीं होता है। रीज़न ये है कि यहाँ आपने क्या लिया हुआ है, यहाँ आपने सॉल्वेंट का मास कंसिडर किया हुआ है और मास पर temperature का कोई असर नहीं होता है, राइट। तो क्योंकि temperature से मास अनअफेक्टेड रहता है इसलिए molarity पर temperature चेंज का कोई असर नहीं होगा। सो आई होप ये जो डिफरेंस है और temperature डिपेंडेंस और temperature इंडिपेंडेंट होना ये आपको क्लियर हो गया होगा। देखो यदि ये कंसेप्ट क्लियर है तो फिर मुझे बताओ कि वन मोलर सॉल्यूशन और वन मोलल सॉल्यूशन में से कौन ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड होगा। मान लीजिए हमने बनाया है NaOH का one molar and one molal solution, okay, which one will be more concentrated? तो इस टाइप के यदि क्वेश्चनिंग आपसे होती है या आपके एनसीईआरटी में इस टाइप के क्वेश्चंस देखिएगा आप मिलते हैं यदि, तो इसी क्वेश्चन को आंसर करने के लिए ना मैंने आपको ये सॉल्यूशन प्रिपरेशन बताई थी। इस सॉल्यूशन प्रिपरेशन को यदि आप समझ लेंगे ना तो आप ऐसे क्वेश्चंस के आंसर दे पाएंगे। क्या किया था आपने यहाँ पर, यहाँ पर आपने 40 ग्राम NaOH लेकर वॉल्यूम को 1 लीटर बनाया था, है ना, और यहाँ ऑलरेडी आपने 1 लीटर वाटर ले चुके थे और उसमें आपने 40 ग्राम NaOH dissolve किया था। दोनों में देखो NaOH की क्वांटिटी तो सेम है, 1 मोलर और 1 मोलल NaOH solution. दोनों केस में सॉल्यूट का कॉन्सेंट्रेशन तो फिक्स्ड है, दैट इज 40 ग्राम, बट एक केस में आपने 1 लीटर में डिसॉल्व किया हुआ है, अ, 40 ग्राम को और बनाया है आपने मोलल सॉल्यूशन, और दूसरे केस में आपने क्या किया, 1 लीटर से थोड़ा सा कम, है ना, लेस देन 1 लीटर था, क्योंकि पहले आपने 40 ग्राम लिया, पहले आपने 40 ग्राम लिया, उसमें आपने वाटर डिसॉल्व किया और फाइनल वॉल्यूम आपने 1 लीटर बनाया। तो यहाँ पर क्या हुआ, पानी जो है वो 1 लीटर से थोड़ा सा कम है, राइट। यहाँ पर पानी पूरा 1 लीटर है, तो 1 लीटर में 40 ग्राम NaOH प्रेजेंट है और यहाँ लेस देन 1 लीटर में 40 ग्राम NaOH प्रेजेंट है। मीन्स क्या हुआ, ये मोर कॉन्सेंट्रेटेड हुआ।
राइट। तो इस केस में जो वन मोलर सॉल्यूशन होगा that will be more concentrated, या ये बोलें कि वन मोलल सॉल्यूशन जो होगा that will be less concentrated as compare to capital M, it will be less concentrated. ठीक है, कंसेप्ट समझ में आया? वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर देना, कमेंट कर देना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना। Thank you.